Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भाई जो Jharkhand women T twenty trophy की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Dhanbad Daffodils women's versus Bokaro Blossom women's के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। PITCH REPORT देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, तो इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ यहाँ से शारजा टी ट्वेंटी कवर की जाएंगी और यहाँ से स्पाइस टी टेन कवर की जाएंगी और इसके साथ साथ यहाँ से आईपीएल के भी कुछ अपडेट मिलती रहेगी। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और यहाँ से फुल, फुल्ली अपडेट के लिए और मेरी स्मॉल लीग की टीम के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपल उसे ज्वाइन कर लेना। बात करें इस मैच की, तो ये मैच सुबह में आठ बजकर तीस मिनट पर J S C international stadium complex Ranchi में खेला जाएगा। PITCH REPORT की बात करें तो वैसे तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, अच्छे खासे रन बनने चाहिए, लेकिन वुमन मैचेस में अभी तक तो कोई अच्छा स्कोर बना नहीं है। नब्बे से एक सौ दस रन का स्कोर आप एक्सेप्टेबल मान सकते हो, इनसे इससे ज़्यादा स्कोर बनना थोड़ा सा यहाँ से मुश्किल होने वाला है। बाकी चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो पहले कुछ मैचेस में हमने देखा कि यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम को बहुत सारा एडवांटेज मिल रहा था, लेकिन यहाँ से पिछले कुछ मैचेस के आंकड़े कुछ इक्वली होते जा रहे हैं, यानी कि बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों ही से यहाँ से इक्वली आंकड़े मिलते जा रहे हैं, यानी कि पहले बैटिंग करने वाले को और यहाँ से चेजिंग करने वाले को। बीस मैचेस खेले गए जिसमें से दस बार पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती और दस बार यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम ने जीती, लेकिन फिर भी एडवांटेज थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ से चेजिंग करने वाली टीम को रहेगा। बात करते हैं यहाँ से धनबाद डैफोडिल्स की, तो आठ मैच खेली जिसमें से पाँच मैच वो जीत के आ रही है, तीन मैच वो हार के आ रही है। इस टूर्नामेंट की सबसे मजबूत और प्रबल दावेदार टीम है। यहाँ से पुष्पा महातो और जया कुमारी दोनों ओपनिंग कर रहे हैं। पुष्पा महातो थोड़ी सी ओके ओके टाइप की पिक रहेंगी, वैसे ओपनिंग करें, ओवरऑल रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ से बॉलिंग वगैरह करवाती नहीं, लेकिन ओवरऑल उनके बॉलिंग से भी काफ़ी अच्छे आंकड़े। तो यहाँ से पुष्पा महातो थोड़े से रिस्की टाइप के प्लेयर है, तो आपको, इनको आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करेगा। जया कुमारी की बात करें तो एज अ प्लेयर हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि ये बंदी आपको दिखेगी यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से, और विकेट कीपिंग सेक्शन में अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं यहाँ से जया कुमारी, तो इनको जरूर लेके जाएंगे। Monika Murmu as a player important. आज की मैच के लिए भी मैंने बोला था कि आज की मैच के लिए भी आप उनको कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई कर सकते हो। अभी जो मैच होने वाले वो है सुपर सीरीज, यानी कि जैसे टॉप एट होता है वैसे अभी जो टॉप की टीम है, टॉप की टीम के बीच में यहाँ से मैचेस होंगे। तो यहाँ से टीम की कैप्टन है यहाँ से मोनिका मुर्मू, और उनके ऊपर काफ़ी सारी जिम्मेदारी रहने वाली है। तो एक जिम्मेदारी भरी नॉक कभी भी खेल सकती है और साथ में विकेट भी चटका सकती है। तो एज अ प्लेयर और यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर इनको जरूर ट्राई कर सकते हो मोनिका मुर्मू को।
सुलेखा कुमारी यहाँ से ओके ओके पिक रहेगी तो इनको आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तभी बेहतर है। नीलम मेहता भी ओके ओके पिक है तो इनको भी आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करोगे। बाकी खुशबू कुमारी वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। आ, हमारी टीम में रहनी चाहिए स्मॉल लीग की टीम में। अभी देखो बीच के कुछ मैचेस के परफॉर्मेंस की बात करो तो ऊपर खेल रही थी, यहाँ से सत्ताईस किए, पच्चीस किए, यहाँ से बत्तीस रन किए, ऐसे बड़े स्कोर भी किए हुए हैं। थोड़े से ऊपर से भी कभी भी टीम को जरूरत पड़ी तो ऊपर से भी खेलने के लिए आ सकती है और यहाँ से अच्छा स्कोर कर सकती है। तो as a player Khushboo Kumari हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगी। और यहाँ से आरती कुमारी ने भी लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली थी। वैसे भी उनके रिकॉर्ड्स भी काफ़ी अच्छे हैं और परफॉर्मेंस भी अभी तक काफ़ी अच्छा दिया हुआ है आरती कुमारी ने, तो इनको हम जरूर लेके जाएंगे। तो यहाँ से ये दोनों ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, खुशबू कुमारी और यहाँ से आरती कुमारी, दोनों को लेके जाएंगे। शांति कुमारी, देखो बॉलर्स पे हमें थो, हमें थोड़ा ज़्यादा फोकस ले, ले रखना है, तो इसके लिए बॉलर्स थोड़े से यहाँ से ज़्यादा लेके जाएंगे, बैट्समैन से ज़्यादा हमको बॉलर्स पे फोकस रखना है। तो यहाँ से शांति कुमारी को भी लेके जाएंगे। अंजलि दास और यहाँ से नेहा शो, दो में से किसी एक बॉलर को हमें लेना है क्योंकि दोनों ही का परफॉर्मेंस कुछ ठीक ठाक रहा है अभी तक का, तो दोनों में से किसी एक बॉलर को लेंगे। बाकी मुस्कान कुमारी की बात करो तो इनको कुछ लेने का यहाँ से चांस बनता नहीं है, इतना कुछ इंपॉर्टेंस इनका लगता नहीं है। बाकी इंपॉर्टेंट कौन बनता है यहाँ से, ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक बनेगी। जया कुमारी भी इंपॉर्टेंट रहेगी, मोनिका कुमारी इंपॉर्टेंट रहेगी। आ, ये दोनों को लेने का कोई नहीं मतलब बनता। यहाँ से सुलेखा और नीलम मेहता का लेने का मतलब नहीं बनता। यहाँ से खुशबू कुमारी इंपॉर्टेंट, आरती कुमारी और शांति कुमारी ये इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ से ये दोनों बॉलर्स में से आपको किसी एक बॉलर्स को लेके जाना है, अंजलि दास या फिर यहाँ से नेहा शो को लेके जाना है। बाकी मुस्कान कुमारी को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करें तो यहाँ से शांति कुमारी और यहाँ से खुशबू कुमारी दोनों स्टार्टिंग में दिखेगी। डेथ ओवर्स की बात करो तो आरती कुमारी, शांति कुमारी और यहाँ से मोनिका मुर्मू ने डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की थी। बेंच की बात करूँ तो बेंच से अगर कोई भी प्लेयर खेलेगा ना, इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। आइए चलिए बात करते हैं ऐसे बोकारो ब्लॉसम्स वुमेन्स की, तो आठ मैच खेली जिसमें से चार मैच वो जीत के आ रही है, चार मैच वो हार के आ रही है। शुरुआत शुरुआत इस टीम की काफ़ी खराब रही, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में उन्होंने काफ़ी अच्छा दमखम दिखाया है और मुझे लग रहा है तब तक एक बार आज आज की मैच में उन्होंने धनबाद को हरा दिया, जो कि इस टूर्नामेंट की सबसे मजबूत प्रबल दावेदार टीम है, इनको हराया था आज। और आज एक बार फिर से भी हराने का चांसेस है, क्योंकि रिसेंटली उनके जो प्लेयर्स है उनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है और यहाँ से कभी भी तगड़ी टक्कर किसी भी टीम को देने की काबिलियत रखती है। दुर्गा मुर्मू और यहाँ से कोमल कुमारी दोनों ओपनिंग करवा रहे। कोमल कुमारी ने यहाँ से एक रन किया था, I think शायद तेरह या चौदह गेंदें खेली थी एक रन बनाने के लिए। अभी बैट्समैन को लेने में भी दिक्कत हो रही है कि बैट्समैन को ले रहे हैं यहाँ से आठ आठ या एक एक दो रन भी मार लेते हैं, यहाँ से बॉल बहुत ही ज़्यादा या वेस्ट करते और साथ में माइनस में देते थे। कोमल कुमारी ने आज माइनस थ्री पॉइंट दिए थे, यानी कि चार तो जब अनाउंस होता है तभी चार पॉइंट होते हैं, लेकिन लास्ट में उनका माइनस वन पॉइंट ही बचा था, यानी कि माइनस में पॉइंट दिया था, वो भी एक रन मार के। तो ये थोड़ी सी ओके ओके टाइप की पिक रहेंगी, तो इनको आप ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करो तभी बेहतर है। ममता कनौजिया को लेने का कोई मतलब नहीं बनता, वैसे आप लेके जा सकते हो, रन्स अच्छा कर लेती, बैटिंग से अच्छा पॉइंट्स दे सकती है, लेकिन हमको बॉलर्स पे थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है, इसके लिए हम लोग बॉलर्स पे तो बॉलर से ज़्यादा ज़्यादा लेके जाएंगे। बाकी ममता कनौजिया ऐसे प्लेयर प्लेयर्स काफ़ी अच्छी हैं, ऐसे स्कोर किया है, ऐसे उन्नीस किया, इक्कीस किया, अठारह किया है, तो as a player T twenty में और वुमन मैचेस में ये स्कोर काफ़ी सम्मानजनक रहते हैं। तो एज अ प्लेयर काफ़ी अच्छी है, लेकिन फिर भी हमें बॉलर्स पर ज़्यादा फोकस करना है। रीति कुमारी इंपॉर्टेंट रहेगी, वन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर आप ट्राई कर सकते हो। आज के मैच के लिए भी मैंने बोला था इनके बारे में कि इनको आप कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई कर सकते हो। बाकी गरिमा सिंह ओके ओके पिंग रहेंगी, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। रिनी बर्मन, तो इनके बारे में भी मैंने आज के मैच के अंदर ऑप्शंस दिया हुआ था कैप्टन और वाइस के वाइस कैप्टनशिप का। अगर आपने अगर टेलीग्राम ज्वाइन किया है तो वहाँ पर आपको अपडेट इसकी मिल गई होगी रिनी बर्मन की। संजू पटेल को लेने का कोई मतलब नहीं बनता, लेकिन लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स की थी और ये जो ओवर्स की थी उन्होंने डेथ ओवर्स में की थी और डेथ ओवर्स में एक विकेट भी मिल गई थी। लेकिन ये ओवर्स करवाने के पीछे भी थोड़ा सा यहाँ से लॉजिक ये था कि ऑलरेडी शायद मैच जीत ही चुकी थी, चौंतीस रन से तो हार गया, तो लास्ट मैच के अंदर लास्ट ओवर में बहुत ज़्यादा रन चाहिए था, तो इसके लिए शायद इनको ओवर्स दी होगी। बाकी रेगुलर बेसिस पर गेंदबाजी करवाएंगे नहीं, तो इनको लेने का कोई मतलब नहीं बनता। यहाँ से चौहान को लेने का कोई नहीं मतलब बनता। अनुष्का परमार इंपॉर्टेंट पिक बन सकती है, इनको लेके जा सकते हो। रिया राज विकेट कीपिंग सेक्शन से खेल रही है, वैसे दसवें नंबर पर बैटिंग कर रही है, तो इससे अच्छा तो कोई बॉलर ही खिला दीजिए भाई। रिया राज विकेट कीपिंग सेक्शन में अगर कोई प्लेयर्स अगर ग्यारहवें नंबर पर बैटिंग करता है, दसवें नंबर पर बैटिंग करता है, तो फिर इसका वैल्यू क्या होता है आप अच्छे से समझ सकते हो। प्रीति तिवारी हर एक मैच के अंदर पूरी ओवर्स करे, विकेट भी निकाल रही है, तो इनको हम जरूर लेके जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर्स में कौन दिखा गया, ऐसे प्रीति तिवारी और ऐसे डी मुर्मू स्टार्टिंग में दिखेंगे। Are Barman, are Kumari, D Murmu आपको डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकती है। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। सिमरन मंसूरी एक बार वापस कल कमबैक कर सकती है, तो अगर वो खेलती हुई नजर आई तो एज अ प्लेयर हम लोग जरूर उनको लेके जाएंगे। अभी इन दोनों के बीच में दो मैच ऑलरेडी पहले हो चुकी है। पहले मैच का क्या परफॉर्मेंस रहा था, यहाँ से धनबाद ने 79 रन किए थे, पाँच विकेट घुमाकर, जहां पर पी महातो ने 24 रन किए थे और ए परमार ने यहाँ से दो विकेट निकाले थे। यहाँ से बोकारो वुमेन्स की बात करूँ तो 57 रन किए थे, यानी कि ये मैच वो हार गई थी धनबाद के सामने, जहां पर हाईएस्ट स्कोर रहा था यहाँ से ममता कनौजिया का, और तीन बॉलरों ने यहाँ से दो दो विकेट निकाली, जिसमें शांति कुमारी है, आरती कुमारी है और एक कोई कुमारी है, I think शायद दो जन के तो मुझे नाम याद है। बाकी सेकंड मैच की बात करें तो सेकंड मैच में यानी कि आज ही की मैच जो सॉरी कल की मैच जो कि कल सुबह में खेली गई थी, जहाँ पर बोकारो ने 94 रन की आठ विकेट घुमाकर आर कुमारी यानी कि रितु कुमारी ने सबसे ज़्यादा यहाँ से उनचास रन की पारी खेली और यहाँ से धनबाद की तरफ से मोनिका मुर्मू ने तीन विकेट निकाली थी। धनबाद की तरफ से हाईएस्ट स्कोर रहा यहाँ से कुमारी यानी कि यहाँ से खुशबू कुमारी का। अभी देखिए यहाँ से बोकारो के सामने धनबाद हारी तो यहाँ से बारह रन हाईएस्ट है, यहाँ से धनबाद के सामने बोकारो रन हारी तो यहाँ से बारह रन है। यहाँ से चार बॉलर्स ने दो दो विकेट निकाले थे, तो यहाँ से चांसेस इन दोनों ही टीम के पास है और अब दोनों ही टीम कल तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं।
तो विकेट कीपिंग सेक्शन से तो यहाँ से सीधी पिक रहने वाली जया कुमारी, और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं है। रिया राज को आज पब्लिक ज़्यादा ले सकती है क्योंकि लास्ट मैच के अंदर उन्होंने पॉइंट्स काफ़ी अच्छे दिए, लेकिन जो भी पॉइंट्स दिए वो वो पॉइंट्स दिए उन्होंने फील्डिंग से। और आप देख सकते हैं कंसिस्टेंसी से फील्डिंग से अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं, बैटिंग से कुछ नहीं किया इस बंदी ने, लेकिन फील्डिंग से अच्छे पॉइंट्स दे रहे हैं। तो उस लॉजिक से आप लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी जया कुमारी बैटिंग से आपको अच्छा खासा एडवांटेज दे सकती है। बैटिंग सेक्शन से यहाँ से खुशबू कुमारी, आर कुमारी यानी कि रितु कुमारी हमारी टीम में रहने वाली है, और यहाँ से कोमल कुमारी, कोमल कुमारी को मैंने पिक किया है। बाकी कोमल कुमारी की जगह पर यहाँ से पी महातो को ले, ले सकते हो। यहाँ से कोमल कुमारी की जगह पर यहाँ से पी महातो एक अच्छी चॉइस बन सकती है। पी महातो को लेके जाएंगे या फिर यहाँ से पी महातो की, की जगह पर यहाँ से कनौजिया, कनौजिया सबसे बेस्ट पिक रहेगी, तो यहाँ से कनौजिया के साथ जाएंगे। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करते हैं, ऐसे मोनिका मुर्मू, यहाँ से डी कुमारी मुर्मू और यहाँ से परमार हमारी टीम में रहने वाली। परमार की जगह पर आप यहाँ से अगर कुछ एडजस्टमेंट कर सको, अगर क्रेडिट इश्यू नहीं है तो यहाँ से आरती कुमारी के साथ जाइएगा। बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से एस कुमारी और यहाँ से रितु रिनू बर्मन हमारी टीम में रहने वाली, बाकी पी तिवारी और यहाँ से एन शो को मैंने पिक किया हुआ है। बाकी अगर मंसूरी खेलेगी तो मैं अंजूरी के साथ हंड्रेड परसेंट जाने वाला हूँ। टीम कुछ इस तरह से रहेगी कि कैप्टन हमारी रहेगी डी मुर्मू और vice captainship M M Murmu हमारी रहने वाली है। तो दोनों मुर्मू को हम कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई कर सकते हो। बाकी आज के बेसिस, आज के परफॉर्मेंस के बेसिस पर अगर देखने के लिए जाए तो यहाँ से रितु कुमारी एक अच्छी चॉइस है। आर बर्मन पर अभी भी मैं बोल रहा हूँ कि एक बार फिर से आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई जरूर कर सकते हो। बाकी खुशबू कुमारी भी एक अच्छी चॉइस बन सकती है। तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी, लेकिन याद रहे डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में मिलेगी फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी नहीं करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।